साल 2022 की शुरुआत हो चुकी है कई बड़े बड़े स्टार्स ने अपनी फिल्मों की तयारियां शुरू कर दी कहीं कोई अपनी फिल्म की रिलीज डेट का ऐलान कर रहा है कोई स्टार्स अपने नए प्रॉजेक्स स्टार्ट कर चुके हैं तो कई स्टार्स अपनी फिल्म की एसे में इस हाई टाइम फोर शारुखान 2 कि वो भी आक्षिन में वापस लॉड़े और जल से जल अपने किसी प्रॉजेक का एलान करें और लगता है कि फैंस की भी ये दूआ अब जल पूरी हो सकती है दरसल एक जगा जहां शारुखान जल्दी अपनी अपकमेंट फिल्म पठान के ज़री धमाल मचाने लिए तैयार है और सबी जानते हैं कि करोना की चलते फिलाल बॉलिवूर्ड इंडस्ट्री को बहुत इफेक्ट पड़ा है लेकिन वहीं अब लेटेस्ट खबर है कि शारुखान 26 जन्वरी को अपनी नई फिल्म का एलान ली कर सकते है टाइम साफ इंडिया की रिपोर्ट की मताविक खबर है कि शारुख की अगले प्रोजेक्ट को लेकर 26 जन्वरी को एलान होगा और इस प्रोजेक्ट को डिरेक्ट किया है डिरेक्टर अट्ली ने जी हम बात कर रहे हैं फिल्म लाइन की हाला कि अभी इस खबर को लेकर शारुख खान ने कोई रियाक्शन नहीं दिया है मगर उनके फैन्स को इंके रियाक्शन का इंतिजार रहेगा आपको उताते कि साउट डिरेक्टर अट्वी ने पैन इंगिया ड्रामा के लिए शारुख खान के साथ कुलाबरेट किया है और बाक टू बाक हीट फिल्में देने वाले डिरेक्टर के रूप में अठली को जाना जाता है वैसे इस फिल्म में शारु के साथ मैंतारा प्रियमनी, सान्या मलेटरा, राना डागुबती और सुनील गोवर जैसे स्टास नज़र आएंगे हाला कि अभी इस फिल्म का एलान 26 कारी को होगा या नहीं, फिलाल इसे लेकर अभी ओफिशल कंफरमेशन का इंपिजार रहेगा बात करें शारु के आखरी फिल्म की तो वो आखरी बार साल 2018 में आइफोल जीरो में आट्रिस अनुष्का शर्मा और कट्रीना करफ के साथ मिज़र आए थी इसके लावा शारु को कुछ दिनों पहले ही पठान के सेट पर स्पॉट किया गया था और इन दिनों उन्हें सोचल मीडिया और पबलिक यादरिंग से दूरी बनाई हुई है दरसल अपने बेटे आरियन खान के केस को लेकर शारुकां किछले काफी टाइम से ब्रेक पर थे लियाजा उन्होंने अपनी फिल्मों की शूटिंग पे भी रोख लगा दी थी और सोचल मीडिया से भी शारुक दूर थे मगर अप शारुक जल से जल अपनी पठान फिल्म और अट्ली की शूटिंग को निप्टाएंगे ताकि वो फाइनली अपने फैंस को इन फिल्मों की अनौंश्मेंट करके गुड नीउस दे सकें बोल्लीवूद की लेटिस न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए, सब्स्क्राइब करे हमारे चानल क्रेजी फोर बोल्लीवूद को And yes, don't forget to press the bell icon, ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information, आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं